नमस्कारं। सर्वेषां छात्राणां स्वागतम् अस्ति। अद्य वयं स्नातकद्वितीयवर्षस्य कक्षायाः अन्तर्गते प्रथमप्रश्नस्य पुस्तकम् अभिज्ञानशाकुन्तलं पठिष्यामः। नमस्कार विद्यार्थियों, पिछले वीडियो में हमने अभिज्ञानशाकुंतलम के जो है तीन श्लोकों को पूर्ण कर लिया था। प्रथम अंक के तीन श्लोक हो चुके थे। अब हम चौथा श्लोक प्रारंभ करने जा रहे हैं, जिसमें नटी गीत गा रही है। तो यहाँ पर लिखा है, तथा अहम तथा एवं गायती। तो तथा एवं गायती इस प्रकार से जो है नटी ठीक है ऐसा कहकर, तथा एवं कहकर गाती है, गायती गाना प्रारंभ करती है। अब वह क्या गाना गाती है नटी जी, उनका एक श्लोक देखिए। ग्रीष्म ऋतु का वर्णन है जो आप इसको देखेंगे। यहाँ से श्लोक प्रारंभ कर रहे हैं। ईषदीषच्चुंबितानि भ्रमरैः सुकुमार केसर शिखानि अवतंसयन्ति दयमानाः प्रमदाः शिरीष कुसुमानि। वापस से एक बार पढ़ेंगे। ईषदीषच्चुंबितानि भ्रमरैः सुकुमार केसर शिखानि अवतंसयन्ति दयमानाः प्रमदाः शिरीष कुसुमानि। देखिए, यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि किस प्रकार से जो है प्रमदाएं यानी वहाँ की जो नारियां हैं, स्त्रियां, किस प्रकार से पुष्प अपने जो पुष्पों का शिरीष पुष्पों को अपने मस्तक पर कर्णाभूषण के रूप में बना रही है। तो यहाँ पर लिखा है, अन्वय देख लेते हैं सबसे पहले। दयमानाः प्रमदाः, दयाद्र भाव से युक्त होती हुई प्रमदाः स्त्रियां, दया दयमानाः दया भाव से युक्त होती हुई दयमानाः प्रमदाः स्त्रियां भ्रमरैः ईषद ईषद चुंबितानि, भंवरों के द्वारा कुछ कुछ, ईषद ईषद थोड़ा थोड़ा, भ्रमरों के द्वारा थोड़ा थोड़ा चुंबितानि चूमे गए, सुकुमार केसर शिखानी, जिनके कोर जिनके कोर अत्यंत मुलायम है, सुकुमार यानी कोमल, केसर शिखानी जिनके किंजलकों के भाग जो है सुकुमार है, जिनके कौन से पुष्पों के, वो पुष्पों का नाम है शिरीष कुसुमानी, यानी शिरीष कुसुमानी का मतलब है शिरीष के फूलों को अवतंसयंती कर्ण का आभूषण बना रही है, कानों का आभूषण कर्णभूषण बना रही है। तात्पर्य क्या हुआ? प्रमदाह अर्थात नार्यः, दयमानाः दयालवः सन्त्यः भ्रमरैः अर्थात मधुपैः ईषद ईषत् अर्थात अल्पम अल्पम यथा स्यात् तथा चुंबितानि सुकुमाराः यानी मृदवः केसराणां किंजल्कानां शिखाः येषां तादृशानि शिरीषकुसुमानि शिरीषाख्य पुष्पाणि अवतंसयन्ति कर्णभूषणं भूषणं कुर्वन्ति। तात्पर्य क्या हुआ? भ्रमरों द्वारा थोड़ा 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 चूमे गए पुष्प चूमे गए किनके द्वारा? भंवरों के द्वारा चूमे गए। तो यहाँ पर इस श्लोक का अगर हम पूरा अच्छे से अगर समझेंगे तो किस प्रकार से इसका जो है अनुवाद होगा, इसको हम एक एक शब्दों के द्वारा वापस देखते हैं। अभी जैसे देखा था उसी प्रकार से इसको पुनः देखेंगे। तथा तो यहाँ पर लिखा है किस प्रकार से स्त्रियां प्रमदाः, स्त्रियां दया करती हुई, दया भाव से युक्त होती हुई दयमानाः शिरीष कुसुम कुसुमानी, शिरीष के फूलों को। अब शिरीष के पुष्पों की क्या विशेषता है? जिन्हें भंवरों ने थोड़ा थोड़ा चूमा है, तो यहाँ भ्रमरों ने जिन्हें जो थोड़ा थोड़ा चूमा है उसका ईशत ईशत चुंबितानी भ्रमरई, ठीक है, थोड़ा थोड़ा चूमा है। और जिनके तंतु के शिखर, जिनके तंतुओं के सिरे, शिखर मतलब सिरे, कोने, कोरे, जो तंतुओं के शिखर मुलायम हो गए, मृदवह, मुलायम के लिए यहाँ पर शब्द आया है ना। तो शिरीष कर्ण, ऐसे फूलों को, ऐसे शिरीष के फूलों को कर्णभूषणम, कर्ण का आभूषण, उसके लिए शब्द है कर्णभूषण, अवतंसयंती, कर्णभूषण बना रही है, ऐसा कर्णभूषण अपने आभूषणों को बना रही है। दयमानाः प्रमदाः भ्रमरैः ईशत ईशत चुंबितानि सुकुमार केसर शिखानि, कोमल के लिए सुकुमार आया, सुकुमार केसर शिखानि शिरीष कुसुमानि अवतंसयंती। यहाँ पर हमारा श्लोक अर्थ सहित हो जाता है। कुछ शब्दों की व्याख्या यहाँ पर देख लीजिए। यहाँ पर एक शब्द आया है भ्रमर। भ्रमर द्वारा थोड़ा थोड़ा चुंबन, ये दुष्यंत से मिलन की ओर संकेत करता है। दयालव, दयालु पद जो है, दयालु के लिए यहाँ पर आया दयमाना, तो दयालु पद अप्सरा द्वारा रक्षण सूचित करता है। और एक पुष्प का वर्णन यहाँ पर आया है शिरीष, तो उसके विषय में ये कहते हैं शिरीष अत्यंत कोमल, इसके बारे में थोड़ी जानकारी आपको बता देता हूं। शिरीष अत्यंत कोमल पंखुड़ियों वाला और कर्णभूषण जैसा होता है। कालिदास जी ने कुमार संभवम में कहा है कि पदम सहेत भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पतत्रिणः।
यानी शिरीष पुष्प भंवरे के पैर को तो सहन कर सकता है, पक्षी के प्रहार को सहन नहीं कर सकता। यहाँ पर दयमाना का अर्थ शिरीष का पुष्प दया करती हुई अतः संभाल कर कर्णभूषण बनाती हैं। भंवरे ने थोड़ा थोड़ा चूमा है। कहीं कहीं यहाँ पर ये बताया गया है कि शकुंतला से दुष्यंत का प्रेम और फिर निर, निर्मोहिता का करुण संकेत भी इस श्लोक से प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पर पूर्ण रूप से अगर महत्वपूर्ण बात है तो तीन बातें उभर कर आती हैं। वो कौन सी? शकुंतला, दुष्यंत और अप्सरा की पूर्व सूचना के द्वारा क्रमशः शिरीष, भ्रमर और प्रमदाह शब्द का से सूचित किया गया है। ये तीन घटनाएँ हैं। पहला तो शकुंतला, दूसरा दुष्यंत और तीसरा अप्सरा। इनकी पूर्व सूचना किन शब्दों के द्वारा दी गई है? शिरीष। शकुंतला की तो सूचना शिरीष पुष्प के द्वारा दी गई है। भ्रमर की सूचना दुष्यंत के द्वारा दी गई है। तो मतलब भ्रमर शब्द से दुष्यंत की सूचना दी गई है। और प्रमदा शब्द जो है, भ्रमर और प्रमदा शब्द जो है, प्रमदा किसके लिए आया है? यहाँ प्रमदा सूचना के शिरीष क्रमशः भ्रमर और प्रमदा आए हैं। इस प्रकार यहाँ पर चित्रित। अब यहाँ पर एक नारियों के विषय में बात आई है तो यहाँ पर कौन सी नारियों का वर्णन है? यहाँ पर जो वन में रहने वाली है नारियाँ, उनका वर्णन है। क्यों? यहाँ चित्रित नारियाँ कोई शहर की श्रृंगार प्रिय ओछी स्त्रियाँ नहीं है, अपितु वे तो जंगल में निवास करने वाली सौंदर्य उपासक और करुणा भाव से युक्त श्रेष्ठ नारियों का यहाँ पर दिग्दर्शन होता है। और शिरीष के पुष्प के विषय में मैं आपको बता चुका हूँ। और यहाँ पर एक बात और है, वृक्ष के प्रति दया भाव कालिदास जी की नारियों में अन्य स्थानों पर दृष्टिगोचर होता है। वृक्ष के प्रति दया भाव कालिदास की नारियों में कई स्थानों पर दृष्टिगोचर होता है। जैसे मैं उदाहरण के रूप में बता देता हूँ, कुमार संभवम के द्वितीय अंक के इकतालीसवें श्लोक में भी इसी प्रकार की घटना का वर्णन आया है, कुमार संभवम के द्वितीय अंक के इकतालीसवें श्लोक में। और दूसरा रघुवंश के सोलहवें सर्ग के नवें श्लोक में भी यहाँ आया है। इसी प्रकार इसी नाटक के चतुर्थ अंक के बारहवें श्लोक में भी शकुंतला द्वारा वृक्ष सेचन इत्यादि का, वृक्षों से प्रेम का जो है प्राप्त होता है। यहाँ पर मैंने आपको कुछ शब्दों का जो है स्पष्टीकरण बता दिया है। अब आगे कुछ यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, वो भी बता देता हूँ। यहाँ पर छंद जो है, उद्गाथा या गीति नामक छंद है। इसमें कौन सा छंद है? उद्गाथा अथवा गीति। ये मूल प्राकृत में होने के कारण छंद का लक्षण उसी में घटता है। Sanskrit छाया में छंद न रहकर गद्य हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर ये श्लोक जो है पूर्ण हो जाता है। साधारण रूप से अगर आप समझना चाहते हैं उद्गाथा या गीति छंद को, तो मैं आपको एक जानकारी बता देता हूं। आर्या छंद के पूर्वार्ध का लक्षण ही यदि उत्तरार्ध में ही घटित हो तो गीति छंद हो जाता है। देखिए, आर्या छंद के पूर्वार्ध में क्या होता है? प्रथम चरण में बारह, द्वितीय चरण में अठारह, तो उत्तरार्ध में भी वही होगा। मतलब तृतीय चरण में तो बारह और चतुर्थ चरण में अठारह। कुल मिलाकर इस प्रकार से आर्य छंद के पूर्वार्ध का लक्षण ही यदि उत्तरार्ध में भी घटित हो जाता है तो वहां पर गीति अथवा उद्गाथा छंद होता है। आगे देखिए, श्लोक समाप्त होने के पश्चात जब नटी जी ने ये गीत गाया तो सूत्रधार जी की क्या प्रतिक्रिया हुई? सूत्रधार, हे आर्य साधु गीतम, हे आदरणीय आपने तो साधु गीतम, बहुत अच्छा गीत गाया, साधु गीतम अच्छा गीत गाया। अहो रागबद्ध चित्रवृत्ति, रागबद्ध चित्तवृत्ति रालिखित इव सर्वतो रंगः, तद इदानीम कतमत कतमत प्रकरणम आश्रित्यमेनम आराधायामः। तो वो कह रहा है कि सूत्रधार जी कह रहे हैं, हे आर्य साधु गीतम, हे आर्य आपने तो बहुत, हे देवी आपने बहुत अच्छा गीत गाया। अहो हर ओर श्रोत जो दर्शकों की चित्तवृत्ति राग से बंधी हुई है। चित्तवृत्ति यहां पर इन्होंने लिखा है साधु गीता, अहो रागबद्ध, रागबद्ध चित्तवृत्ति, राग में आसक्त होकर राग के, राग की धुन में जो है एकाग्र चित्त होकर चित्तवृत्ति आलिखित इव सर्वतः रंग है। सभी की जो सभी दर्शक गण हैं वो एकदम चित्रित से हो गए, एक जगह स्थिर हो गए, इतना खो गए गीत में, चित्तवृत्ति राग से बंध गई है और वे चित्र से, चित्र के समान स्थिर हो गए हैं। ऐसा लग रहा है कि वो चित्र में स्थित हो गए, यानी एकदम स्टॉप हो गए, एकदम बिना स्थिर, मतलब बिना चल, बिना गति किए हुए, एकदम जब स्थिर हो जाते हैं तो उसको कहते हैं एकदम स्थिर हो गए, बिना गति किए हुए। जैसे चित्र में अंकित हो जाता है वो चित्र हिला नहीं सकते, चित्र का वैसा ही रहता है, तो चित्र से हो गए हैं। अब बताओ कथम, अब आप क्या बताओ, अब आप मुझे बताओ कि हमारे को कौन सा नाटक का प्रदर्शन करना है। उसके लिए यहाँ पर आए तद इदानिम कतमस, तो अब इस समय किस आ, किस प्रकरणम आश्रित्य, किस प्रकरण का आश्रय लेकर एनम आराधया में इस सभा को प्रसन्न करें। तो अब आप बताइए हमें किस प्रकरण को लेकर इन सभी सभासदों का, इन दरबारियों का मनोरंजन करूं। अब मैं किन आ, किस प्रकरण को आधार बनाकर इस सभा में बैठे हुए जनता का मनोरंजन करूं, यहाँ पर ये बताया गया है। अब आगे जो है वो यहाँ पर एक श्लोक आता है, उस श्लोक के बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो नटी जी क्या कह रही है, तो नटी जो कह रही है उसको आप सुन लीजिए। उसका उत्तर नटी देती है सूत्रधार जी का कि किस प्रकरण को आधार बनाकर इनका मनोरंजन किया जाए। तो नटी बोल रही है, नन्नु ननु नन्नु आर्य मिश्रैः प्रथममेव आज्ञाप्तम अभिज्ञान शाकुंतलम नाम नाम पूर्व नाटकम अपूर्व नाटकम प्रयोगम अधिक्रियताम इति। उन्होंने कहा कि देखिए वापस से पढ़ लेते हैं, नन्वाश आर्य नन्व आर्य मिश्रैः, निश्चित रूप से ननु आर्य मिश्रैः श्रीमान के द्वारा प्रथम में एव आज्ञाप्तम, पहले ही आज्ञा दे दी दे दी गई थी। आर्य आदरणीय आपके द्वारा पहले ही यह बता दिया गया था मुझे। क्या बता दिया गया था? अभिज्ञान शाकुंतलम नाम अपूर्व नाटकम नामा पूर्व नाटकम प्रयोगे अधिक्रियताम, कि हमें आपने पहले ही बता दिया था कि क्या बता दिया था? अभिज्ञान शाकुंतलम नामक अभूतपूर्व नाटक जिसके बारे में आपने पहले बता दिया था, उसी का अभिनय करना है, अभिनय अभिनीत करना है, हमें उसी का अभिनय यहाँ पर प्रस्तुत करना है। अभिज्ञान शाकुंतलम नामक अपूर्व नाटक, अनोखे नाटक का यहाँ पर प्रस्तुतिकरण करना। ये आपने हमें को आर्य मिश्र ही पूर्वमेव आज्ञाप्तम, पहले ही आपने हमें बता दिया था। तो पहले ही बता दिया था। तो सूत्रधार क्या कहते हैं? हे आर्य सम्यक अनुबोधितो अस्मि, हे आदरणीय आप, हे देवी जी, आपने तो सम्यक ठीक ही अनुबोधितो, मुझे ठीक ही याद दिलाया, मुझे आपने उचित ही याद दिलाया। अस्मिन क्षणे विस्मृतः खलु मया, मैं तो इस समय भूल ही गया था।
मैं तो भूल ही गया था। वो कह रहे कि देवी जी आपने अच्छी याद दिलाई मुझे, इस समय मैं तो भूल ही गया था। विस्मृतः मया, मेरे द्वारा भुला दिया गया था। क्योंकि, क्यों भुला दिया गया था, इसलिए यहां पर लिखा कुतः, क्योंकि। एक बार फिर वापस से देखिए, सूत्रधार कह रहा है हे आर्य सम्यक अनुबोधितो अस्मि, मुझे आपने अच्छे से याद दिलाया। अस्मिन क्षणे, इस क्षण में तो, इस समय तो विस्मृतः खलु मया, मैं निश्चित रूप से भूल ही गया था। कुतः, क्योंकि, क्यों भूल गया था, क्योंकि अब मैं भूल गया था, क्यों भूल गया था, तो यहां पर एक पुनः श्लोक आ जाता है, पुनः श्लोक आ जाता है। इस श्लोक को हम अगले वीडियो में करेंगे, क्योंकि यह श्लोक वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए इस पंचम श्लोक को समाप्त अगले वीडियो में किया जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।